यूपीपीसीएस मुख्य परीक्षा 2019-18 के लिए ये test series प्रोग्राम हमारी टीम द्वारा ऑर्गेनाइज किया जा रहा है, ऑनलाइन ऑफलाइन। इसमें हम बात करेंगे ethics से जो संबंधित 4 प्रश्न हैं टेस्ट 1 में, उससे 16 से लेकर के 20 तक प्रश्नों जो हैं टेस्ट 1 के हैं। इसको आप फिर से लिख सकते हो और 20 तारीख से नया बैच हमारा शुरू हो रहा है test series के लिए। आप लोग आ सकते हैं, ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों दे सकते हैं। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अभियान सिविल सर्विसेज में। मित्रों, आज हम देखेंगे यहाँ पर प्रश्न संख्या 16, मूल्य क्या होते हैं, ये हिंदी में रहेगा पूरा, और नैतिकता और मूल्य में अंतर स्पष्ट कीजिए। तो बेसिक प्रश्न जो है ethics से बहुत ज़्यादा रहने की संभावना है। केस स्टडीज़ भी हम कराएंगे, लास्ट में 20 केस स्टडीज़ भी देंगे आपको टेस्ट के माध्यम से। तो आइए शुरू करते हैं। मूल्य किसी व्यक्ति की सामाजिक व्यवहार की वांछित प्राथमिकता होती है। तो मूल्य के बारे में लिखना है कि मूल्य क्या होते हैं, मूल्य और नैतिकता में अंतर थोड़ा सा हमें दिखाना है, और इसमें जो प्रैक्टिकल फॉर्म होता है वो वैल्यूज़ में काउंट किए जाते हैं, और जो एथिकल नॉर्म्स होते हैं वो नैतिकता में बांटे जाते हैं। तो आइए पहले देख लेते हैं। समाज व्यक्ति से जिन व्यवहारों की अपेक्षा रखता है, जो प्रैक्टिकल में हम बिहेव करते हैं उनको वैल्यूज़ में रखा जाता है, उनमें उनसे बनने वाला ऐच्छिक आदर्श मूल्य होता है। किसी व्यक्ति के मूल्य उसकी समाज के प्रति संवेदनाओं को प्रकट करते हैं। तो समाज जो चाहता है, जिस तरीके से हम बिहेव करते हैं समाज में, वो वैल्यू के फॉर्म में आता है। मूल्य ऐसे नैतिक मानक हैं जो दूसरों के अभिवृत्ति व्यवहार को प्रभावित करते हैं। अतः मूल्य यह दर्शाता है कि क्या उचित है। मूल्य सामूहिक होते हैं क्योंकि इसे समाज की तरफ से मान्यता दी जाती है। बहुत सारे ऐसे एथिकल नॉर्म्स हैं जो समाज मान्यता नहीं भी देता है। मूल्य समय व स्थान के अनुसार बदल जाते हैं या कभी-कभी अलग-अलग समय पर, समय देशकाल परिस्थिति में आप देखेंगे कि बहुत सारे ऐसे, जैसे बाल विवाह की हम बात करेंगे, जो पहले हमारे यहाँ वैल्यूज़ माना जाता था कि बाल विवाह को वैल्यू मूल्य के रूप में मान्यता थी, बाद में इसे हटा दिया गया। तो समय अलग अलग समय पर एक ही संस्कृति में मूल्यों में बदलाव देखने को मिलता है। जैसे भारतीय समाज में पहले बाल विवाह मूल्यों में शामिल था, तो आप देख सकते हैं कि जब बाल विवाह प्रथा हटाई गई तो उसके लिए बहुत सारे कानून बने, बहुत टाइम लगा उसको अडॉप्ट करने में। अब जो है साइंटिफिक आधार पे हम मानते हैं कि बाल विवाह जो है वो सही नहीं है, परंतु वर्तमान में इसे भारतीय समाज के मूल्य में नहीं माना जाता। कभी कभी सरकार कोई कानून बनाकर कुछ मूल्यों को लागू करने का प्रयास करती है, परंतु समाज की नज़र में वे स्वीकृत मूल्य नहीं हो पाते हैं। बहुत सारे ऐसे मूल्य हैं जो सरकार कोशिश करती है, जैसे कि वोट देना हमारे नैतिक मूल्यों में अब धीरे धीरे शामिल हो गया है। पहले हम इसको अडॉप्ट नहीं कर पाते थे कि वोट देना हमारा अधिकार है और इसको वैल्यूज़ के रूप में देखा जाए। मूल्य तथा नैतिकता में अंतर देखेंगे तो काफ़ी महत्वपूर्ण है, इसमें कन्फ्यूज़न रहता है बार बार, और यहाँ से हम क्लियर करेंगे कि नैतिकता जहाँ मानवीय व्यवहार को सही या गलत के पक्ष को दर्शाता है, वहीं मूल्य मानवीय कृत्य को के महत्व को दर्शाता है। तो यहाँ पे आपको ध्यान रखना है, मानवीय व्यवहार में सही या गलत जो आदर्श है उसकी बात करता है, और नैतिकता वहीं पे मूल्य जो है वो मानवीय कृत्य के महत्व को दर्शाता है। जैसे समलैंगिकता को नैतिकता की दृष्टि से देखना सही है या गलत है, इसके पक्ष में विपक्ष को देखना, जबकि समलैंगिकता हमारे समाज में क्या महत्व रखता है ये मूल्य को दर्शाते हैं। तो अभी भी हमारे समाज में समलैंगिकता को एक्सेप्ट नहीं किया जा सकता है, लेकिन कुछ आप देखेंगे कि जो और भी देश हैं जिन्होंने समलैंगिकता को विवाह के रूप में भी मान्यता दे दी है, तो वहाँ पे धीरे धीरे वो मूल्य के रूप में एक्सेप्ट किया जा रहा है। मूल्य का संबंध विश्वास तथा अभिवृत्ति से है, जबकि नैतिकता सामाजिक मूल्यों से बनने वाले सिद्धांत से है। तो ये आदर्श हैं और ये व्यवहार है, आपको ध्यान रखना होगा। मूल्य व्यवहार है और नैतिकता जो है वो आदर्श का रूप लेती है। तो ये प्रमुख अंतर रहे इन दोनों में। तो आप इसको और भी बढ़ा सकते हो और भी उदाहरण के माध्यम से इसे और अच्छा कर सकते हो। अब आइए देखते हैं अगला प्रश्न, क्या अभिवृत्ति जो एप्टीट्यूड है उसकी बात हम करेंगे। अभिवृत्ति मनुष्य के व्यवहार का निर्धारण करती है। इस परिप्रेक्ष्य में राजनीतिक अभिवृत्ति, अब ये पॉलिटिकल जो एप्टीट्यूड है इसकी बात हमें देखनी है। लास्ट में ग्राफ के माध्यम से भी हम समझेंगे कि कैसे अभिवृत्ति के जो फैक्टर्स हैं, डिफाइनिंग फैक्टर्स हैं, वो कैसे हम देखेंगे। अभिवृत्ति किसी दी हुई परिस्थिति में किसी व्यक्ति की मानसिक दशा है। तो ये एक सिंपल सी परिभाषा है, इसकी परिभाषाएं हमें याद करनी पड़ेंगी और वहाँ डायरेक्ट इसे लिखनी पड़ेंगी। सामान्य अर्थों में अभिवृत्ति बहुत सारी वस्तुओं, व्यक्तियों इत्यादि के प्रति पसंद नापसंद से संबंधित पक्ष है। अभिवृत्ति है, यहाँ पे अभिव्यक्ति लिखा है। अभिवृत्ति के तीन पक्ष होते हैं, भावात्मक, संज्ञानात्मक और व्यवहारात्मक। तो तीन पक्षों को हम बांट करके देखेंगे कि अभिवृत्ति के तीन पक्ष कौन कौन से हैं। तो पहला है भावात्मक, दूसरा है संज्ञानात्मक और तीसरा है व्यवहारात्मक। तो इन तीनों पक्षों को हम बारी बारी से देखेंगे। व्यवहारात्मक पक्ष व्यक्ति के क्रिया व्यवहार से संबंधित होती है। प्रायः यह अपेक्षा की जाती है कि मनुष्य का व्यवहार उसकी अभिवृत्ति का अनुसरण करे, परंतु यहाँ हमेशा यह होना मुश्किल हो जाता है। मनुष्य का व्यवहार पर अभिवृत्ति का प्रभाव निम्न परिस्थितियों में देखा जा सकता है।
ही हो सकता है। जब अभिवृत्ति अत्यधिक प्रबल हो तब हम इसको व्यवहार में भी उसकी अभिवृत्ति को देख सकते हैं। व्यक्ति अपनी अभिवृत्ति के प्रति जागरूक हो तो भी हम इसके व्यवहार में उसकी अभिवृत्ति को देख सकते हैं। व्यक्ति पर किसी विशिष्ट तरीके का व्यवहार करने का कोई बाह्य दबाव न हो। जैसे कि हम लोग इंटरव्यू में जाते हैं तो वहाँ हमारे पहले से ही प्री माइंडसेट होता है कि हमें आदर्श की बातें करती हैं, तो वहाँ पे हमारा अभिवृत्ति जो है वो दिख नहीं पाता, हम प्री प्लान्ड रहते हैं। लेकिन प्रश्नों के माध्यम से जो हमारे विशेषज्ञ हैं, जो लोग होते हैं, वो आपके एप्टीट्यूड को देखने की कोशिश करते हैं। व्यवहार किसी विशेष उद्देश्यों से प्रेरित ना हो, ये भी आप देखेंगे कि उपरोक्त तथ्यों पे स्पष्ट होता है कि व्यवहार अभिवृत्ति द्वारा निर्धारित हो भी सकती है और नहीं भी। यह उपरोक्त तथ्यों से यह स्पष्ट होता है कि व्यवहार अभिवृत्ति द्वारा निर्धारित हो भी सकती है और नहीं भी। तो आप ये ध्यान रखिएगा, ये आपको स्टेटमेंट यूज़ करना है कि अभिवृत्ति द्वारा निर्धारित हो भी सकता है और नहीं भी व्यवहार के द्वारा। तो यह उसकी प्रबलता तथा परिस्थितियों पर निर्भर करता है। अगला हम देखेंगे पैरा, जहाँ तक पॉलिटिकल के बारे में हम बात करेंगे कि राजनीतिक एप्टीट्यूड क्या होता है। तो जहाँ तक बात की जाए राजनीतिक अभिवृत्ति की, तो यह लोगों के लोक जीवन में पाई जाने वाली ऐसी अभिवृत्तियाँ होती हैं जो राजनीतिक मनोवृत्ति से संचालित होती हैं तथा राष्ट्रवाद, राजनीतिक रूढ़िवाद, राजनीतिक उदारवाद और संसदीय व्यवस्था के प्रति लोगों की पसंद नापसंद को निर्धारित करते हैं। तो आप जितने भी अपने नेता हैं, चाहे मनमोहन सिंह जी हों, चाहे जो भी जन नेता हो बड़ा, जैसे माननीय मोदी जी हैं या अन्य कोई भी जवाहरलाल नेहरू जी, इंदिरा गांधी जी, इनके बारे में आप देखेंगे तो इनकी जो राजनीतिक इच्छा शक्ति या इनकी मनोविज्ञान को समझने के लिए इनकी राष्ट्र के प्रति भावना, राजनीतिक रूढ़िवाद से ऊपर उठना, राजनीतिक उदारवाद जिसमें कि आप देखते हैं संप्रदायवाद बहुत बड़ी समस्या होती है, तो इन सभी को आधार बना करके इनकी एप्टीट्यूड को इनके चेक किया जाता है। और इनको प्रभावित करने वाले कारक भी होते हैं, जैसे कि परिवार में आप देखेंगे कि परिवार में जिस तरीके का परिवेश मिलता है, जिस तरीके की उनकी शिक्षा पद्धति होती है, जैसे आप देखेंगे कि बहुत सारे आपके जैसे शशि थरूर आदि जो भी हैं, इंग्लिश से प्रभावित ज़्यादा लोग हैं, उनकी सलमान खुर्शीद जी हैं, इन लोगों का पॉलिटिकल एप्टीट्यूड वेस्टर्न की तरफ ज़्यादा रहेगा। और जो लोग इंडियन एजुकेशन में आप पले बढ़े हैं उन लोगों का कल्चरल एप्टीट्यूड ज़्यादा रहता है। तो इसमें राष्ट्रवाद, राजनीतिक रूढ़िवाद, राजनीतिक उदारवाद संसदीय व्यवस्था के प्रति लोगों की पसंद नापसंद को निर्धारित करती है।
तो ये पॉलिटिकल एप्टीट्यूड हो गया आपका। इसमें हम देखेंगे कि क्या क्या इसके फैक्टर्स हैं जो इनको प्रभावित करते हैं राजनीतिक इसके लिए। तो राजनीतिक अभिवृत्ति को के कारक जो हैं, जो फैक्टर्स हैं वो हैं, पहला तो है, सबसे पहला किसी भी एप्टीट्यूड को डेवलप करने के लिए आप देखेंगे कि तो परिवार, शिक्षा और समाज, तीन मुख्य चीज़ें होती हैं। लेकिन राजनीतिक अभिवृत्ति को डेवलप करने के लिए आप देखेंगे कि परिवार, शिक्षक, समुदाय, जिस समुदाय में हम रहते हैं, जिस धर्म में, जिस तरीके के लोगों के बीच रहते हैं, वो डेवलप करता है। मीडिया बहुत बड़ा रोल अदा करता है, जिसमें हर तरीके की मीडिया होती है तो ज़्यादा वो इंक्लूसिव माना जाता है। तो मीडिया में या समुदाय में सभी तरीके के लोगों का रहना बहुत ज़्यादा आवश्यक है। सिविल समाज, हमारा जो सिविल सोसाइटी है, उसका प्रभाव होता है हमारे पूरे व्यक्तित्व पे। हम किस विचारधारा के लोगों के बीच रहते हैं, किससे मिलते हैं, किससे अधिक हमारा संपर्क होता है। चुनावी मुद्दे सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण होते हैं कि आप देखेंगे कि राष्ट्रवाद इस समय बहुत ही प्रचंड चल रहा है और राजनीतिक मुद्दों के आधार पे जो बीजेपी ने फिर से गवर्नमेंट बनाया है तो उनका मुद्दा क्या क्या था उनके आधार पे, जैसे कि इस समय आप देख रहे हैं कि 370 जो है धारा, अनुच्छेद 370 को हटाना, ये बहुत बोल्ड डिसीजन है और इस तरीके के डिसीजन जनता पसंद करती है जो कि राष्ट्रवाद से प्रेरित होते हैं। तो चुनावी मुद्दे आप देखेंगे कि केजरीवाल जी ने जीता तो बिजली और पानी फ्री उन्होंने दिया, तो वो भी एक प्रकार का जो लोक लुभावन मुद्दे होते हैं वो सभी राजनीतिक पार्टियां करती हैं, वो किसी एक का नहीं है। लेकिन उसमें कितना प्रभावी उनके मुद्दे होते हैं, सांप्रदायिक सौहार्द के मुद्दे होते हैं, देश के विकास के संबंधित मुद्दे होते हैं, तो उन सबको भी प्रभावित करता है और उनके द्वारा भी राजनीतिक अभिवृत्ति को जाना जा सकता है। राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय परिस्थितियाँ ये काफ़ी महत्वपूर्ण है। आप देखेंगे कि यूएन में हमारी लगातार जो है जाधव का केस हो या इधर जो है पीओके का केस हो, इसमें हमारी बढ़त बनी हुई है। हमारे पक्ष में, विपक्ष में अधिक लोग नहीं आ रहे हैं। चीन को छोड़ के हमारा विपक्ष कोई और नहीं कर रहा है। चीन का भी अपना सामरिक हित है, इस वजह से वो विपक्ष में है। और धर्म एक बड़ा मुद्दा है, तो हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई सांप्रदायिक सौहार्द की बात हमारा संविधान कहता है। लेकिन अगर राजनीतिक रूप से आप देखें तो धर्म का भी उपयोग काफ़ी किया जा रहा है कि धार्मिक आधार पे अभी कुछ वोट मांगे गए थे, जैसे कि बहन मायावती ने किया था, तो चुनाव आयोग ने उन पे कुछ प्रतिबंध लगाए थे कुछ दिनों की रैलियों के लिए। ऐसे ही योगी आदित्यनाथ आदि पर भी प्रतिबंध लगा था। तो चुनावी आधार जो है हमारा एप्टीट्यूड धर्म से भी निर्धारित होता है।
तो ये रहा पूरा प्रश्न। अगला प्रश्न हम देखेंगे कि इमोशनल इंटेलिजेंस के बारे में बात करनी है। तो भावनात्मक बुद्धिमत्ता, इमोशनल इंटेलिजेंस क्या होती है, यह किसी प्रशासक की सफलता में किस प्रकार सहायक होती है। तो प्रशासक के लिए बहुत सारी संभावनाएं, बहुत सारे ऐसे केसेस आते हैं जिसमें हम अपने इमोशंस का सही उपयोग करके सही डिसीजन ले सकते हैं या सही उपयोग न करके गलत डिसीजन भी ले सकते हैं। तो भावनाओं में बहना और ख़ास करके एडमिनिस्ट्रेशन में ये काफ़ी महत्वपूर्ण होता है। इससे करप्शन के भी चांसेस बनते हैं, करप्ट न होने के भी बहुत सारे ऐसे एथिकल डिलेमा पे आपके केस स्टडीज़ मिलेंगे जिसके माध्यम से आप समझेंगे कि इमोशनल इंटेलिजेंस का क्या क्या यूज है। और यहाँ पर हम देखेंगे कि भावनात्मक जो बुद्धिमत्ता है उसकी परिभाषा क्या होनी चाहिए। भावनात्मक बुद्धिमत्ता स्वयं की भावनाओं को समझना तथा उसके अनुसार अपने समूह की भावनाओं को समझना तथा संगठनात्मक लक्ष्य की प्राप्ति हेतु दोनों की भावनाओं के बीच सामंजस्य बैठा पाने की कला है। बहुत सारा आप देखेंगे कि इमोशनली डिसबैलेंस्ड लोग हैं जो सोसाइटी में, और वो चयन की प्रक्रिया एक अलग है, लेकिन अब जो है सिलेबस में इमोशनल इंटेलिजेंस डाला गया है जिससे कि उनकी जैसे परवरिश हुई है, उनका जो भी मानसिक स्तर है, उनका जिनसे लगाव है या उनसे जिससे दुराव है, वो सारी चीज़ें उनके कार्यों में झलकने लगती हैं। तो उसको न झलका करके हम अपने एक प्रॉपर जिस समाज में हम रह रहे हैं, जिसके लिए कार्य कर रहे हैं, उसकी समझ हमें होनी चाहिए, अपनी भावनाओं की समझ होनी चाहिए, कब गुस्सा करना है कब नहीं करना है। गलत टाइम पे अगर हम गुस्सा करते हैं तो वो हमारे कार्यों को बहुत तेज़ी से प्रभावित करता है। किसी दंगे में हम जा रहे हैं, उसको संभालने की कोशिश कर रहे हैं, दोनों पक्षों से बात कर रहे हैं, तो कोई ऐसा स्टेटमेंट न दें किसी एक की भावना के विरुद्ध हो और किसी एक को संबल मिले जिससे कि उससे आंदोलन, वो जो सांप्रदायिक दंगे हैं और भी भड़क सकते हैं। तो इन सारे मुद्दों को देखा जाता है इमोशनल इंटेलिजेंस में। आप देखेंगे तो भावनात्मक, एक बार फिर से हम देख लेते हैं, बुद्धिमत्ता स्वयं की भावनाओं को समझना तथा उसके अनुसार अपने समूह की भावनाओं को समझना तथा संगठनात्मक लक्ष्य की प्राप्ति हेतु दोनों की भावनाओं के बीच सामंजस्य बैठा पाने की कला होती है। तो आप कितने गुस्सा वाले हैं और कितने शांत हैं, ये आपके कार्यों में झलकता है और यही आपके इमोशनल इंटेलिजेंस को भी दिखाता है कि कोई महिला बलात्कार से पीड़ित है और वो आई तो उसके लिए आपको कौन कौन से डिसीजन, त्वरित निर्णय लेने हैं, क्या क्या सजा देनी है और कैसा कानून के दायरे में रह करके हमें डिसीजन लेना है। तो आप देखे होंगे कि भावनात्मक जो भी सोशल मीडिया पे मैसेज भी चलते हैं तो एक अभी आईपीएस द्वारा गोली मार दी गई थी, पैर पे गोली मार दी गई थी, तो हालांकि 3 गोलियां उन्होंने मारी थी उसके पैर पे बलात्कारी के, लेकिन उसको गलत तरीके से प्रचार किया जा रहा था। तो वहाँ उन्होंने अपने इमोशनल इंटेलिजेंस को दिखा करके अगर वो भाग रहा है, अपराधी है, तो उसके पैर पे गोली मारी, उसके पीठ पे या सीने पे गोली नहीं मारी, क्योंकि वहाँ पे हमें उस अपराधी को सज़ा देने का अधिकार नहीं है। सज़ा देने का अधिकार सिर्फ कानून व्यवस्था के अंतर्गत आपको देना है। अगर वो हम पे हमला करता तो हम उसे मार भी सकते थे। तो इस तरीके की जो स्ट्रेटजी होती है, इस तरीके की कला होती है, वो इमोशनल इंटेलिजेंस से सीखी जा सकती है। जहाँ बुद्धिलक्षी क्षमता व्यक्ति के अंदर जन्मजात होती है, वहीं भावनात्मक बुद्धिमत्ता सीखने, अभ्यास करने तथा ट्रेनिंग से अर्जित की जा सकती है। तो आपको लगता है कि आपकी जो इमोशनल एक्टिविटीज़ हैं उसको कंट्रोल नहीं किया जा सकता है, तो उसको बहुत सारे तरीके हैं जिससे हम उसको कंट्रोल में ला सकते हैं। मेडिटेशन है, ध्यान है, योग है, इनके माध्यम से, और बहुत सारा ट्रेनिंग के पर्पज़ हैं। आप जाएंगे जब एडमिनिस्ट्रेशन में तो आपको बहुत सारी ट्रेनिंग दी जाती है, बहुत सारी जो है सिचुएशन क्रिएट करके आपको केस वर्क, केस स्टडीज़ कराई जाती हैं, जिसके माध्यम से आप अपने इमोशनल इंटेलिजेंस पे काबू भी रख सको और उसको सही प्रकार से यूज़ कर सको। एक प्रशासक के लिए भावनात्मक बुद्धिमत्ता का होना अत्यंत आवश्यक है, क्योंकि प्रशासकों को परियोजना संचालन की चरण में आप देखेंगे कि बहुत सारे ऐसे केसेज आएंगे आपके पास जब आप एडमिनिस्ट्रेशन में होगे तो आपको सही और गलत का पता तुरंत नहीं लगता है, पता प्रत्यक्षदर्शी आपको लगेगा कि ये पक्ष सही है, ये पक्ष गलत है, लेकिन आपको दोनों पक्षों को सुनना होगा, उसके बाद अध्ययन करना होगा, उसके बाद निर्णय लेना होगा। आप किसी जाति से, किसी धर्म से, किसी लिंग से प्रभावित होकर के निर्णय नहीं ले सकते। एक प्रशासक के लिए भावनात्मक बुद्धिमत्ता का होना अत्यंत आवश्यक है, क्योंकि प्रशासकों को परियोजना संचालन की चरण में अधीनस्थों का सहारा लेना पड़ता है। अतः अधीनस्थों व कर्मचारियों के साथ काम करते समय उन पर भावनात्मक प्रभाव डालकर लक्ष्य को प्राप्त करना आसान होता है। तो बहुत सारे ऐसे आपके कर्मचारी हैं जो कार्य नहीं करना चाहते हैं या कार्य को सही या बहुत सीरियसली नहीं लेते हैं, तो उनको कैसे कार्य कराना है, आप उनसे झगड़ा नहीं कर सकते, आप उनको सस्पेंड नहीं कर सकते, तो उनसे भी आप इमोशनली अटैच होकर के कैसे उनसे उनको अपने कार्यों को कैसे उनके द्वारा आप निकाल सकते हो। एक प्रशासक को देश के विभिन्न क्षेत्रों में काम करना पड़ता है, जहाँ की संस्कृत भाषा तथा ज़रूरतें जो अलग अलग होती हैं। ऐसे में भावनात्मक अभिरुचि के माध्यम से ही उनके साथ काम करना संभव हो पाता है। अगर आपका कहीं पोस्टिंग मान लीजिए कि ऐसे बुंदेलखंड क्षेत्र में हो गया, आप पूर्वांचल से हो और आपको वहाँ के कल्चर, वहाँ के नॉर्म्स, वहाँ की बोली नहीं समझ में आती है, तो आपको धीरे धीरे सीखना होगा और उन्हीं के अनुसार, उन्हीं के आधार पे आप पश्चिम में आओगे तो लठमार बोली है आपकी, तो उससे आपको हर बात में लोग गाली गलौज करते हैं। तो उन सब चीज़ों को समझ करके आप अपने आप को इमोशनली आप इंटेलेक्ट बना सकते हो और उसकी प्रॉपर ट्रेनिंग होती है और आप अपने द्वारा भी खुद को उसके आधार पे मैनेज कर सकते हो। प्रशासक के समक्ष दिन भर में कई तरह की घटनाएं घटती हैं, कभी कभी राजनीतिक दबाव की स्थिति भी पैदा होती है। तो आप देखेंगे कि बहुत सारे ऐसे प्रशासक हैं जो आप देखेंगे कि सोशल मीडिया पे बहुत तेज़ी से अपने आप को प्रचारित करते रहते हैं। तो वो सब करना हमारे जो है जो भी प्रशासन की दृष्टि से बहुत ज़्यादा सही नहीं है। प्रशासक के समक्ष दिन भर में कई तरह की घटनाएं घटती हैं, कभी कभी राजनीतिक दबाव की स्थिति में पैदा होती है। ऐसे में प्रशासक को की मजबूत भावनात्मक बुद्धिमत्ता ही उसे सही निर्णय लेने में मदद करती है। बहुत सारा आप पर राजनीतिक दबाव होगा कि ये काम करना है, आप पुलिस विभाग में होंगे तो आपको बहुत बार आपको लगेगा कि ये सही है ये गलत है, फिर भी आपको एफआईआर नहीं लिखने दिया जाएगा। या आप बहुत सारे ऐसे जो हैं आप देखेंगे कि सेंगर जी के केस में अभी हुआ था, बहुत सारे केसेस आएंगे आपके भी सामने। तो प्रशासक के सामने परिवार तथा सरकारी काम दोनों की जिम्मेदारी होती है, जिसके बीच संतुलन स्थापित करना एक सफल प्रशासक बनने में 80% जो है योगदान भावनात्मक बुद्धिमत्ता का होता है। तो आप देखेंगे कि आप अपने इमोशंस को कितने कंट्रोल में रखते हो, आप उसका सदुपयोग कैसे करते हो, ये सारी बातें आपके द्वारा डिसाइड की जाएंगी कि आपका एक परिवार भी है, आपको परिवार को भी समय देना है, बीवी हैं, आपके पति हैं, जो भी हैं, आप जिस भी लिंग से हैं, तो अपोजिट स्पाउस जो भी है आपका, वो आपको समय आप उसको नहीं देंगे तो आपकी पारिवारिक स्थिति बहुत तनावपूर्ण हो जाएगी। जैसे कि बहुत सारे केसेस देख रहे हैं आप सुसाइड के और इस तरीके के हो रहे हैं। तो एक प्रशासक को ये सब कुछ जानना होगा कि हम अपने परिवार को समय कितना दें, कितना समय हमें ऑफिस में रहना पड़ सकता है, तो उसको कैसे मैनेज करें, उसको कैसे एक दूसरे को समझाएं, ऑफिस के लोगों को कैसे समझाएं और इन लोगों को। तो ये सारा इमोशनल इंटेलिजेंस में आता है। तो प्रशासन में इमोशनल इंटेलिजेंस का बहुत ज़्यादा महत्व है। आपके हर डिसीजन मेकिंग में इमोशनल इंटेलिजेंस बहुत मायने रखता है। आइए देखते हैं प्रश्न संख्या 19, सामाजिक लेखा परीक्षण किस प्रकार मंत्री व लोक सेवकों को जिम्मेदार बनाने में सहायक है? तो इसका उत्तर हम देखेंगे कि सोशल ऑडिटिंग क्या होती है, किस प्रकार मंत्री व लोक सेवक, दो हमारे जो एग्जीक्यूटिव बॉडी हैं उनमें जो ये दो प्रमुख हैं उनकी बात हम करेंगे और उनको कैसे ये जो है सामाजिक अंकेक्षण भी इसको बोलते हैं, सामाजिक लोक लेखा परीक्षण या सोशल ऑडिटिंग इसको बोलते हैं। ये कैसे लोकतंत्र को मजबूत कर रहा है, कैसे इन लोगों को जिम्मेदार बना रहा है, इसके बारे में हम बात करेंगे। आमतौर पर लेखा परीक्षण किया जाता है तो इस बात का परीक्षण होता है कि व्यय उन्हीं मदों पर किया गया हो है या नहीं जिनकी वैधानिक स्वीकृति संसद या विधानमंडल से मिली है। तो लेखा परीक्षण का आप देखेंगे कि सबसे बड़ा जो है पीएसी हमारी करती है, उसके बाद सीएजी का भी काम होता है। तो इन लोगों के माध्यम से उससे पहले भी सोशल ऑडिटिंग जो होती है, ऑडिटिंग के साथ साथ सोशल ऑडिटिंग बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है। परंतु जब सामाजिक लेखा परीक्षण की बात होती है तो यहाँ यह देखना आवश्यक होता है कि व्यय जिन मदों पर किया गया है क्या उनसे उस लक्ष्य की प्राप्ति हुई है या नहीं हुई है। तो आप देखेंगे कि सोशल ऑडिटिंग का मतलब है कि सामाजिक रूप से पूछना, लोगों से ऑडिट करना कि क्या वो कार्य जो कार्य होने थे किसी गांव में आप देखेंगे तो सड़क बननी है तो बनी, हॉस्पिटल बनना है तो उसमें कौन कौन से मटेरियल यूज हुए नहीं हुए। जैसे शौचालय निर्माण में आप देखेंगे कि जो अभी गवर्नमेंट की स्वच्छता अभियान चल रहा है तो उसमें 12,000 रुपये आपको मिलते हैं प्रत्येक ग्रामीण परिवार को जिनके पास शौचालय की सुविधा नहीं है। तो उसमें ये पाया जाता है कि शौचालय की सुविधा में प्रधान, वहाँ के सेक्रेटरी, इंजीनियर मिलके कमीशन खोरी करते हैं। कमीशन खोरी कितना की गई और वो ज़मीनी स्तर पे सबके पास है कि नहीं है शौचालय, या ऐसे ढांचा बनाकर छोड़ दिया गया है, इन सारी चीज़ों का ध्यान रखना होता है। शौचालय निर्माण के लिए स्वीकृत धन से किसी क्षेत्र में या देश में शौचालय का निर्माण हुआ या नहीं हुआ, यदि हुआ है तो कितने प्रतिशत हुआ, संपूर्ण आवंटन धन का हुआ कि नहीं, किसको कितना पैसा मिला, ये आप सोशल ऑडिटिंग के ही माध्यम से पता कर सकते हो। उससे पहले आप जान नहीं सकते क्योंकि वो आपके पास डेटा पूरा भेजा जाता है। ये मिली भगत होती है नीचे अधिकारियों की और जो भी प्रशासक हैं, खास करके आप देखेंगे ग्राम प्रधान हैं या क्षेत्र पंचायत अध्यक्ष हैं या जो भी हैं, उन लोगों के माध्यम से आपको डेटा तो पूरा भेज दिया जाता है, लेकिन उसका इम्प्लीमेंटेशन ग्राउंड लेवल पे हुआ है कि नहीं हुआ है, यह सोशल ऑडिटिंग के ही माध्यम से पता चलता है। अतः सामाजिक लेखा परीक्षण किसी मंत्री या प्रशासक को संसद व जनता के प्रति उत्तरदायित्वपूर्ण बनाती है, क्योंकि इसके अंतर्गत कागज से कागज को मिलाने का काम नहीं किया जाता है, बल्कि मौके पर जाकर आप देखेंगे कि बहुत सारा जो है इवन अब तो योगी आदित्यनाथ जी आप देखेंगे उत्तर प्रदेश में कई जगह सोशल खुद जाकर के निरीक्षण करते हैं, योजनाओं के बारे में देखते हैं। ऐसे ही हर अधिकारी को ये अधिकार होता है, खास करके डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट और जो सबऑर्डिनेट होते हैं उनके, खास एसडीएम आप देखेंगे, एसडीएम और डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट जो है वो किसी भी योजना परियोजना के निरीक्षण के लिए कभी भी जा सकते हैं, जिसके माध्यम से वो सोशल ऑडिटिंग करते हैं, लोगों से पूछते हैं कि आपको अगर गृह निर्माण के लिए पैसे दिए गए हैं तो कितना दिया गया है, आपको उज्ज्वला योजना में कितने गैस डिस्ट्रीब्यूट हुए हैं, और जो भी सब्सिडी दी जाती है किसी भी योजना के लिए, जैसे कि सोलर लैंप आपको दिए गए हैं, सोलर ट्यूबवेल दिए गए हैं, तो उनका पूरा निरीक्षण कर सकता है कभी भी कोई अधिकारी। तो संसद व जनता के प्रति उत्तरदायित्वपूर्ण बनाती है, क्योंकि इसके अंतर्गत कागज़ से कागज़ मिलाने का काम नहीं किया जाता है, बल्कि मौके पर जाकर उसकी जांच की जाती है। तो ये रहे 5 प्रश्न। और आगे का जो टेस्ट है उसके बाद सारे टेस्ट तो मैं पोस्ट नहीं कर पाऊंगा, लेकिन टेस्ट पेपर ज़रूर मैं कोशिश करूंगा कि टेस्ट जब पूरा हो जाए तो टेस्ट पेपर सारे मैं शेयर करूंगा, और बीच बीच में प्रश्न शेयर किए जाते रहेंगे। और <laughs> एसे के लिए भी आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। 1 सितंबर तक आपको 35 एसे की पूरी सीरीज़ मिल जाएगी। जो लोग पेमेंट कर चुके हैं वो थोड़ा धैर्य रखें, उनको भी वो साथ में ही मिलेगा। और कुछ एसे हम पोस्ट भी करेंगे जिसके माध्यम से आप लोग देख सको कि एसे की क्वालिटी हिंदी और इंग्लिश दोनों में कोशिश करेंगे कि हिंदी और इंग्लिश दोनों में है। तब तक के लिए धन्यवाद मित्रों, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, व्यस्त रहिए।